नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Him Today यूट्यूब चैनल में। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हिमाचल के Polytechnic और ITI में 300 से ज़्यादा पदों पे भर्ती होने वाली है। ये जो 300 से ज़्यादा पदों की भर्ती होगी, इसके लिए हिमाचल प्रदेश सरकार, जयराम सरकार जो है, उन्होंने 300 पदों को भरने की मंजूरी दे दी है अपनी कैबिनेट मीटिंग में। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखते रहिए पूरी जानकारी के लिए। इसके अलावा हमने दो वीडियो डाली है जिसमें कि Polytechnic और ITI की वैकेंसीज के शॉर्ट नोटिस भी डाले हुए हैं। आप उनको भी चेक कर सकते हो कि डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच में Polytechnic की वैकेंसीज निकली हुई है और हिमाचल के चार ITI में इंस्ट्रक्टर की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो आप वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो और चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर आप नए हो और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश सरकार ने 300 से ज़्यादा पद भरने को मंजूरी दी है। जो 300 से ज़्यादा पद भरने की मंजूरी दी है वो दी है Polytechnic कॉलेज में, और जो मंडी में सिराज है जहां से जयराम ठाकुर लड़ते हैं अपना एमएलए का चुनाव, वहां पे Polytechnic खोलने जा रहे हैं और वहां पे 115 पदों की भर्ती होगी। ये जो 115 पद रहेंगे इसमें सभी के सभी लेक्चरर के पद नहीं रहेंगे, इसमें लेक्चरर, क्लर्क सभी विभिन्न श्रेणियों के पद रहेंगे, जैसे कि कोई क्लर्क है, कोई पीएन है, कोई ड्राइवर है। 115 टोटल वैकेंसीज निकलेंगी और उसमें सारी की सारी वैकेंसी सिराज Polytechnic के लिए होंगी। उसके अलावा हिमाचल के ITI में 42 पद भरे जाएंगे और जो ITI में पद भरे जाएंगे वो हिमाचल के बहुत सारे ITI हैं वहाँ पे ये पद भरे जाएंगे। तो जो टोटल वैकेंसीज हैं ये तो 300 नहीं हुई, लेकिन इसके अलावा भी और जगह पे भी ये वैकेंसीज निकालने वाले हैं, उसकी जानकारी उन्होंने नहीं दी है। तो ये जो 300 पद है ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने अपनी कैबिनेट मीटिंग में अप्रूव कर दिए हैं। तो ज़रूरी खबरों और जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको नौकरी से जुड़ी हर जानकारी प्रोवाइड कर सकें। धन्यवाद।